चलिए तो भी कंटीनियू देखते हैं हम टेक्स निकालना सीखते हैं अब बीजेपी की गवर्मेंट वो लगभग लगभग आठ साल हो चुके हैं और आठ साल में फाइनेंस मिनिस्टर तीन बदल चुके हैं सबसे पहले अरुंजेटली थे फिर कुछ दिनों के लिए एक और फाइनेंस मिनिस्टर आये थे प्यूस गोएल के नाम से कुछ दिनों के लिए उसके बाद फिर निर्मला सीतारमा हर इंसान का अपना नजरिया होता है टेक्स को प्लैनिंग करवाने का या टेक्स को लोगों को बताने का जैसा निर्मला सीतारम ने दो टेक्स रेट निकाल है ओल्ड रिज्म और नियू रिज्म हम अभी कौन सा रिज्म कर रहे हैं ओल्ड वाला चाहिक है ना बीच में धाई लाक रुपए पता है यह कब से चल रहा है धाई लाक रुपए तक निल 2000 मान के चलो पहले दो था फिर इसको ढ़ाई किया गया मेरे हिसाब से जहां तक मुझे याद है 2009 यह 10 के आसपास यानि 22 साल से मतलब के 2009 10 12 13 साल से और almost 10 साल से यही चल रहा है धाई लाक रुपए तक zero और इससे यह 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 बात सही है कि 8 साल पहले धाई लाक कमाना बहत बड़ी बात था लेकिन आज के टाइम पे धाई लाक रुपए कमाना साल का बड़ी बात नहीं रह गई है क्योंकि सेलरी भी दस साल पहले salary कम हुआ करता था लोगों का आज लोगों की salary जादा है हर बार salary वाले परसन जो salary करते हैं, जो job करते हैं उनका यही सरकार से उमीद होता है कि हमें tax में relief दी जाए हमें tax में छूट दिया जाए अब government ने भी यहां पर क्या दिमाग लगाया बोला चलो धाई लाक रुपे तक निल है पहले यह 10% हुआ करता था तो government देखो हर बार change किया सबसे पहले यह 10 हुआ करता था समझना background कैसे कैसे हुआ पहले यह 10 हुआ करता था लोगों ने बहुत जोर सोर से opposition party ने मुद्दा बनाया tax rate में कुछ भी नहीं दिया जैसा ही government tax देता है तो opposition party का देखना बजट लेकर आएंगे न इस बजट में तो कुछ है ही नहीं गरीबों के लिए कुछ ही नहीं है अमीर अमीर को बाट दिया गया है सब कुछ गरीबों के लिए कुछ दिया ही नहीं है क्यूंकि दूसरा उसकी कमिया निकालता है तो वो सुधारता है तो भाई फिर एक बार budget दिया कोई tax rate में change नहीं है लोगोंने मुद्दा बनाया तो फिर अगले budget में उन्होंने क्या करा अब 10 नहीं करेंगे सिर्फ इसको कितना कर दिया उसने 5 दस से कितना करा पांच ठीक है लेकिन फिर दीरे दीरे बोल बहुत दिनों तक यही चलता रहा है यही आता रहा है फिर लोग बाग कह रहे हैं कोई change नहीं कुछ नहीं कर रहे हैं बेकार बजट है अगर किसी की इंकम 5,1 रूपिया हो जाता है तो फिर वो नहीं से 5 तक भी टेक्स देगा यानि कहने का मतलब है सर सिंपल सा उसने गौवर्मेंट ने क्या रूल निकाला देखो गौवर्मेंट अपना तो सोच रही थी बस मुझे एक बजट में बोलना है उसने बोला अब पांच लाख रुपए तक कोई भी टेक्स नहीं लगेगा लेकिन अगर पांच लाख एक रुपए भी होता है ना आपका पांच लाख एक रुपए भी अगर हो जाए तो आपको इसी कैटेगरी के हिसाब से टेक्स देना पड़ेगा रूल ये निकाला अब ये समझ लो कुछ लोगों को benefit मिला है आपकी income 3 लाख है ओके आपकी income 4 लाख है ओके आपकी income 4 लाख है तब भी आप खुश हो लेकिन जैसे ही आपकी income कितनी हो जाएगी पांच लाग से जैसे ही उपर जाएगा तो कम से कम minimum to minimum आपको 5% का तो text देना ही पड़ेगा और उससे उपर पर हम सारी calculation आराम से सीखेंगे सबसे पहले हमें यह समझना है कि लोगों की income को निकाला कैसे जाता है हम पहले वो सीखेंगे कि कैसे लोगों की income को निकाला जाता है फिर एक income को लेके और different different income को लेके हम सारे slab rate को use करना भी सीख लेंगे आज ठीक है न तो सबसे पहले income अगर किसी का निकालने को बोला जाए न तो हम सीखते हैं क्या income कैसे निकाला जाए सर अगर किसी का भी income निकाला जाता है तो income आपका format दिखिए ये रहेगा वैसे अभी जुरुरत है नहीं format का लेगिन फिर भी हम format लेके चलेंगे ताकि आगे तो follow करना ही है ये format रहने वाला है हमारा और format basically ऐसा कोई fix नहीं है ये आपके थोड़े आसानी हो जाए काम इसलिए पर्टी रुबीस पर्टीकुलर और यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा हो सकता है हो सकता है Mr. X हो सकता है Mr. X एक विक्ती है उसका text निकालने को बोला जाए तो text क्या निकालना है total text यहाँ पे total को निकालने को computation बोलेंगे computation of Mr. X हम किसके text निकाल रहे हैं? computation totaling किसका कर रहे हैं? Mr. X तो कुछ-कुछ words है जो common है सारी चीजे बट मैं फिर भी बता रहा हूँ आप ऐसे नहीं बोलेंगे total text of Mr. X यहाँ पे एक अच्छा सा word इस्तमाल किया जाता है law में computation ठीक है न computation of Mr. X और इसके bracket में लिख देंगे हम for हमेशा text निकाला जाता है ay लिख रहा हूँ मैं ay stand for assessment year जैसे for example assessment year मैंने ले लिया 2023 और 2024 ले लिया for example ले रहा हूँ 22-23 का रहेगा हमारा 23-24 ले लिया सबसे पहले किसी का भी निकालोगे तो उपर यह लिखना है basic सी चीज़े है simple सी चीज़े है लेकिन बड़ी काम की चीज़े बच्चे पूरा तो सीख लेते हैं लेकिन formatting भूल जाते हैं exam में marks कट जाता है अब salary के 5 source थे सबसे पहला source हमारा जो यहाँ पे रहेगा point number one income under the head of salary सबसे पहले salary का होगा मैं एक छोटा सा example भी लेते जा रहा हूँ मान लेते हैं salary की income पांच लाग है ठीक है ना लेकिन salary की income पांच लाग कैसे हुई यह आपको chapter है पूरा सीखना पड़ेगा अब मैं आपको छोटा सा example salary का working note दिखाऊ salary income जो निकाला जाएगा ना कैसे निकालेंगे salary income जैसे निकलेगा सबसे पहले salary मान लो पांच लाग पचास अजार है इसमें से minus हो जाता है deduction under section 16 subsection 1A पचास अजार रुपे का deduction हो जाता है इसके बाद आता है हमारा taxable salary जो की है पांच लाग सर हमें कैसे पता चलेगा यह deduction क्या है minus कैसे करेंगे नहीं करेंगे यही तो salary के chapter में पूरा सिखाएंगे जब सारा कुछ minus plus कर लेते हैं तब जाके यहाँ पर आता है salary income ठीक है इसके बाद number 2 चेक करेंगे क्या आप कहीं और से भी income कमा रहे हैं जैसे income under the head house property house property में बताया था याद होगा rental income मान लेते हैं 2,00,00 उसके बाद क्या आप कहीं से और income कमा रहे हैं यानि हर वेक्ति अपने पांचो head जो पांच करे थे हमने पांच कौन से जो पांचो head बताये थे उस पांचो head को पहले observe करेगा कहां कहां से income है पहले वो लिखेंगे जैसे मैंने बोला income from और from नहीं लिखना from लिख सकते हैं वैसे मैं लिखना हूँ income under the head अब मैं short form लिखना हूँ P जी बी पी पी जी बीप सर यह short form क्या है business income है profession profit gain business and profession इसका full form होता है तो आप simple सा इतना दिमाग में क्यों जोड डालना business के income अलग हो गया न वो simple business का income अब सर चौथा भी कोई income हो सकता है हो सकता है वेक्ति का क्या हो सकता है मान लेते हैं यह income इसका था एक लाख रुपे का loss था इसका इसका इसमें तो profit नहीं कम आया उसने एक लाख का loss करके बैठ किया बिजनस में अगला है income under the head capital gain सर यह क्या होता है capital gain मान लेते हैं इसमें इसका कोई role ही नहीं था इसने कोई ना तो खरीदा assets ना तो बीचा निल अब आत करते हैं पांचवा income income under the head other source other source अगर कोई वेक्ति बोलता है other source में हो सकता इसकी lottery लगी हो हो सकता इसका ब्याज का income हो सकता इसका dividend का income हो बहुत सारे income होते हैं वो सारी हम लिस्ट देखेंगे जैसे यहां तक पहुंचते हैं ना इसके बाद हम निकालते हैं gross total income जिसको मैं आज के बाद कई बार GTI भी बोल दूँआ शॉट फॉर्म है gross total income हम यह निकाल लेते हैं gross total income सर कितना होगा देखो इसका gross total का मतलब अभी इस पर tax नहीं देना अभी कुछ बाते और हैं उसको minus plus करने के बाद text देना होगा तो sir GTI के आएगा 5sty, 2sty, 7sty würden, 30 Syrian लेकिन 1 estimate loss है तो उसको minus करना allowed है 1, layout loss है तो minus करना allowed है तो 5, 2, 7, 1,6 2 और 3 कितने it cho rest 9, 0 यानि यहांसे एक point और हमें समझ में आया sir के loss अगर होता है कही से तो हम उससे minus कर सकते हैं उस income से इसके उपर भी एक chapter पूरा बना हुआ है set of and carry forward जो कि हम सीखेंगे अलग से मैं हर बार बाते बताता जा रहा हूँ अगर मैं बोल रहा हूँ किसी बात के बारे में point के बारे में इसके लिए chapter है तो मैं समझ सकते हो यहां पर सिर्फ मैं हिंट दे रहा हूँ जब chapter स्टार्ट होगा तो बड़े detail में topic वो जाएगा सारी चीज़े ठीक है ना सर इसके बाद क्या है हमारा इसके बाद क्या होगा gross total income gross total income के बाद आगे ना जैसे यह राम है हम राम से बोलते हैं कि भाई तूने income कितना कमा लिया राम से बोला इसने बोला कि तूने income कमा लिया नौला पर अब इसके उपर text दे राम बोलेगा सर मैं देश का एक एक काम कर इसमें से तू 3 लाग रुपे की FD करा दे, तो तेरी income मैं कर दूँगा 8 लाग, तेरी income क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी जो क्या रहेगा, 8 लाग, समझे रहे हैं बात, तो राम क्या करेगा, ज 시간이 के 50 करवा देगा, पैसे तेरे पास ही रहेंगे, करवाना है तो तेरी इंकम कर देंगे आठ लाफ अब मैंने बताया था जिसकी पांच लाख रुपए तक इंकम है उसको टेक्स देना है नहीं देना तो अब यह क्या चाहेगा कि मेरी इंकम कितनी हो जाए पांच हो जाए जिससे कि मैं पूरा बच जाओ फिर गवर्मेंट कहे करो उसके बाद फिर यह अभी भी यह नहीं आया वहां तक फिर गवर्मेंट ने इससे बोला कि अच्छा तुम एक काम करो आपने क्या किसी डिसेवल परसन का जो की है उसकी मदद की है तो फिर हम और माइनस करने के लिए देंगे अगर बोलता है कि हाँ जी पचास अजार म क्यों की रजिस्टर्ड गवर्मेंट के अंडर यह बोलता हां मैंने डोनिशन दिया तो बोला और माइनस करने देंगे अच्छा तुम बताओ पॉलिटिकल पार्टी को कोई चंदा दे रहे हो इसने बोला हां दे रहा हूं तो और माइनस करने देंगे मतलब इसके इनकम के बाद इसे छूट दी जाती है कि आप कहीं जो पॉइंट्स हम बता रहे हैं अगर यहां आपने पैसे लगाए हैं तो हम आपकी इंकम को 9 लाक ना मानके उसमें से वो चीजे माइनस करना हम क्या कर देंगे अलाव जिसको बोला जाता है डिडक्षन यानि सर इस पे टेक्स न है 8-7 से लेके 8-2 तक सेक्शन है हमारे 8-8 से लेके 8, U जिसमें से मैंने बोला थैं F-ड करवा लो तो यह आता है 80-C के अंदर मान लेते हैं FD करवाया थैंba अब इसने 1 लाक का डिडक्षन ले लिया अब इसका इंकम कितने निखल के आए सर अब इनका इसका जो भी इंकम सर कितने रुपय का taxable income अब इसे 8,00,00 पर tax देना होगा तो इस तरीके से किसी वेक्ति का पूरा हमें taxable income है अब इसके ओपर tax कैसे calculate होगा वो अभी हम देखेंगे ठीक है ना टेक्स कैसे calculate होगा क्योंकि अभी हमने elaborate भी देख रखा है आप सबने notebook में note किया है तो रखना मैं यहीं पर इसका tax का यह सारी चीजे मैं बता दूँआ थर्ड पॉइंट कौन से है यह PGBP इसका business था इसने एक दुकान खोली और इस दुकान के अंदर इसको लग गया नुकसान और नुकसान होते ही loss होते उसने सारे income में से adjust कर दिया ठीक है ना जरूरी थोड़ी है business में हमें सा फायदा कमाये जाए और एक ही वेक्ति है राम यह क्या एक वेक्ति बहुत सारे business उस नहीं कर सकता कर सकता है ठीक है पहले यहां तक बताइए आपको किसी भी वेक्ति का मैं फटा फट से quickly एक बार फिर से revise कर देता हूं किसी भी वेक्ति का income निकालने का एक तरीका क्योंकि मैं वेक्ति वेक्ति परसन इसलिए बात कर रहा हूं individual का ही syllabus में है हमारे किसी भी individual सबसे पहले हम उसके income को चेक करेंगे कि भी यह तुम कहां कहां से पैसे कमा रहे हो सबसे पहला पार होता है क्या हम सेलरी से कमा रहे हैं चेक करेंगे अगर कमा रहे हैं तो लिख लेंगे और सेलरी में क्या-क्या rule and regulation लगेगा वह कहां पढ़ने वाले हम सेलरी चेप्टर मे उसके बाद चेक करेंगे भ VII आ क्या तुम कहीं rent वगरा तो नहीं आता अगर आता है तो ठीक नहीं आता हो तो zero उसके बाद चेक करेंगे तुम business वगरा तो नहीं कर रहे अगर business कर रहे हो तो दिखा दो profit या loss अगर नहीं कर रहे तो zero फिर capital gain फिर other source इन सभी को जोड दिया जाएगा तो उसको क्या बोला जाएगा gross total income इसके बाद सरकार ने जहां जहां पैसे खर्चने को बोला गया अगर आपने उस जगह पे पैसे खर्च किये हैं तो आपको यहां से minus करने के लिए दिया जाएगा जिसको बोला जाता है deduction जिसको किस नाम से जाना जाता है डिदेक्षन ये हमारा एक एक सी मी कोई نہیں नहीं रोक सकता दुनिया की ताकत आने से पंद्रा का फिक्स आएगा इसमें से आपका हाउस पॉपर्टी में से दस का कुश्चन आएगा इसके अंदर हाँ चैप्टर है सर यह पूरा अगर आपने यह पांच चीजे कर ली ना इंकम टेक्स खतम इन पीजी वीपी से कितने नंबर का कोश्चन आएगा चे से पंद्रा नंबर का कोश्चन पूछा जाएगा अंडर्डा है अपने आप में क्या एक चैप्टर है तो सर यहां से जैसे डिटक्शन माइनस करेंगे तो क्या आजाएगा टेक्स वल income, government बोलता है आपकी taxable income आठ लाख है, चलिए आजाईए आपका tax निकालते हैं, पहले तो आपकी उमर बता दें कितनी है, इसने बोला कि मेरी उमर जो है age जो इसकी है वो है मान लेते हैं कि 35 year अब 35 year है तो इस पर slab rate कौन सा लगा देंगे हम, 1, पहले वाला slab rate 1 के हिसाब से बोलेंगे भाई, up to up to 250 आप चेक करिएगा आपने लिखा है तो up to 250 आप से लेंगे 0, कोई tax नहीं लेकिन आपने जो next 250 कमाए है next 250 इस पर आपका at the rate कितने percent लगेगा, यानि सीधा बोले तो 12,500 500, कुछ बच्चे नहीं confused हो जाते हैं, सर आपने तो 2,500,000 से 5,500,000 बोला था, यहाँ पर आप next 250 लिख रहे हो, तो बात तो वही है न, 2,500,000 से 5,500,000 की जगह पर रखें या फिर next 250 बोलें, चीक है उसके बाद next 5,000 इसके बाद तो 5 से 10 का चलता है, तो next 5,000,000 लेकिन इस बचारी की इंकम ही 8,000,000 है, तो हम क्या बोलेंगे next 5,000,000 नहीं बोलेंगे हम क्या बोलेंगे next 3,000,000 इस पर कितने परसेंट लगेगा 20% मतलब 60,000 रुपे, ठीक है अब 60,000 पर इसका आ जाएगा टोटल 72,500 ध्यान से देखिएगा टोटल क्या आ गया हमारा 72,500 इसे टेक्स देना है टोटल 72,500 रुपे अब 72,500 रुपे जो आपके टेक्स हैं, अभी ये पूरा टेक्स नहीं है इसके अलाबा हमें ने आपको कुछ extra features दिया है extra services दिया है ये तो उसके लिए है road ये उसके लिए है जो कि common आपको मिल रहा था लेकिन आप सभी ने मैंने वचन दिया था अपने manifesto में मैंने बोला था मैं ये करके दिखाऊंगा लेकिन मैं अपने घर से कहां से नोट चापने की मसीन तो मेरे पास भी नहीं है मैं आप से ही लूँआ तो इसके अंदर government आप से लेता है बच्चों को पढ़ाने के अलग से और charge इसके अंदर लेता है clean गंगा के नाम से और charge इसके अंदर आप से लिया जाता है health education के लिए charge मतलब जो की आपने देखा होगा के PM योजना के अंदर पांच लाग रुपए तक का आपका free treatment कराया जाता है मुझे याद नहीं आ रहा है उसका कोई policy का नाम है आयूशमानों योजना में अब वो अलग बात है हो ना हो लेकिन यह चीजे है तो अब पांच लाग तक तो उसके लिए लेंगे उसके बाद अभी करोना आ जाता वो तो ज़्यादा दिन नहीं चला नहीं तो करोना भी लगा देते हैं एक परसंट हम उसके vaccine के लिए ले रहे हैं ठीक है ultimately मैं बात करूँ न तो यहाँ पर और वो add करते हैं 4% 4% में सारा है आपको bificket करने की कोई अवशकता नहीं है कि 1-1% मैंने बता दिया यह 1-1% कैसे बना है चार चीजों को मिला के primary primary बच्चों को पढ़ा है पहले 5 भी तक के बच्चों को पढ़ा है एक परसेंट लिया फिर उसके बाद 12 तक के बच्चों को पढ़ा है एक परसेंट और add कर दिया clean ganga के नाम पे एक और और health के लिए एक और इस तरीके से 4 बना दिया सर यह 4% किस पे निकलेगा 4% इस पे निकाला जाएगा 4% जो निकाला जाएगा अभी जिन बच्चों का कुछ बच्चों का doubt आ रहे comment में मैं एक बाद topic करके जरूर आप लोगों के doubt पूछूँगा तो 72,500 आया देखिए इसका 4% यानि सर 4% की calculation बता रहा हूं है यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा 72,500 का 4% निकालेंगे तो 2900 क्या आगया 20 अब इसमें प्लस कर देंगे तो यह आएगा 75 400 यानि इसकी 9 लाख रुपए की इंकम पे 75,400 रुपए का इसको बोलते हैं tax liability इसको बोला जाता है taxable income दोनों में फरक है सर exam में अगर पूछ लिया taxable income निकालो कोई बच्चा है जो यह निकाल के आगया बोला taxable income टेक्स निकाल के दिखा रहे हैं तो उसका मतलब नहीं बनता उसका time खराब करका है जब तक question में tax liability ना पूछा जाए तो यह rate weight नहीं लगाना है ठीक है अब दो छोटी छोटी बाते और भी हैं अब ध्यान दीजिएगा कई बार ऐसा हो सकता है कि यह income बड़ा अटपटा आ जाता है अटपटा का मतलब जैसे की आ गया यह 4, 6, 7, 8, 2, 3 ऐसा आ गया तो सरकार बोलती है 2, 4 रुपे का हम ख्याल नहीं रखेंगे आप इसे round off करके दीजिए round off का मतलब समझते हो कि एक 0 वाले डिजिट बनाईए आप इसको तो जैसे इसका income आ जाता है मान लेते हैं यहां तो 8 लाग पहले से 0 में है अगर इसका income आता 4, 6, 7, 8, 2, 7 तो गवर्मेंट बोलती है आप 3 रुपे अपने पास रखिए हाँ जी अब आपर केस में जाएगा यानि आपको याद होगा दसमलब पॉइंट के 0.5 के उपर आगे जाना है 0.5 के नीचे जाना है लेकिन वहाँ एक रुपे की बात होती थी यहाँ पर 10 के multiple में round figure होगा यह बाते सर सरकार ने बताया हुआ है किसमे 288A section है हमारा 288A इसके अंदर इसका provision किया हुआ है तो जितने भी text होंगे आपको last में round figure करना होगा इसको तो नहीं करने की अवज़ सकता है क्यों sir? already round figure में है ऐसा ही हमारा text liability भी तो अटपटा amount आ सकता है तो again उसको 10 में करना है तो अगर इसको round off करना हुआ अगर इसको round off करना हुआ तो यह section याद रखना है आपको थोड़ा सा इसको round off करना हुआ यह आएगा 288B पहले A आएगा फिर B आएगा याद रखना है 288 section 288 कहता है कि अपने taxable income को round off कर दो किसमे multiple of 10 में 288B क्या कहता है अपने tax liability को round off कर दो multiple 10 में बस that's it तो इस तरीके से कुछ हम क्या करते हैं अपना किसी का taxable income निकाला जाता है कौन सा working note यह working note नहीं है slab rate है जो हमने last class में किया था कौन सा यह एक बर दुबारा दिखा दिखा दिते हैं पहले मैं हाँ हाँ अभी भी नहीं लगा यह next 3,00,00,00 है इसको चलो दुबारा एक दूसरे तरीके से समझा देते हैं काफी बच्चों का इसमें confusion है 8,00,00 की income मैं पीछे ले जाओ पीछे ले जाता हूँ 8,00,00 की income चलिए आप जैसे जानना चाते हो समझना चाते हो वैसे ही मैं बता देता हूँ 8,00,00,00 की income है मैंने बोला 5,00,00 की income पे टेक्स लगेगा 0 मैंने बोला 5,00,00,00 से यही सुनना चाते हो न 5,00,00,00 तक कितना लगेगा 5% तो इसके बीच में कितने रुपे निकल के आते हैं 5,00,00,00 की तो निकल के आते हैं तो 5,00,00,00 पे 5% लगाओगे न सीधा तो कितने आएंगे 12,000 फिर मैंने बोला 5,00,00,00 से 10,00,00, लेकिन हमारे पास तो 8,00,00,00 यह तो 8,00,00,00 निकालेंगे इसके बीच में कितने amount निकल के आएंगे उसी पे तो लगाना है हमें कितने आएंगे तो 3,00,00,00 पे कितना लगाना है हमें 20% तो यह आगया 60,000 तो देखो result तो हमारा वही आया 72,500 जो कि आप पीछे देख रहे थे समझ में आगी बात अब किसी बच्चे को हाँ हाँ बिल्कुल डिफरेंस के बीच में जो कैलकुलेशन आप भी कनफ्यूजन था अब किलियर हो गया अब जिस बच्चे का जो भी डाउट है डाउट पूछे जो बच्चे लाइब में इसके बाद हम आप से भी कोजिशन पूछेंगे किसी का टेक्स निकालने बताना है आपको